नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali। आपका स्वागत अभिनंदन मेरे इस चैनल खेल ग्रहों का में। हम बात कर रहे हैं राशिफल September- 2019 की। अब बात कर रहे हैं MAKAR राशि के बारे में। तो, तो MAKAR राशि के व्यक्तियों को 26 जनवरी 2017 से 20 जून 2017 और फिर वापस 26 अक्टूबर 2017 से लगा करके 29 मार्च 2025 तक शनि की साढ़े साती रहेगी। शनि की साढ़े साती से न तो घबराने की जरूरत है, न डिप्रेस होने की जरूरत है और न फिर हताश और निराश और फ्रस्ट्रेट होने की जरूरत है, क्योंकि 100 में से 40 लोगों को शनि की साढ़े साती लगती रहती है और आप 40% आबादी में से आप भी एक हैं। इसलिए कोई सामान्य सी बात है, कोई निरालापन नहीं है, कोई अनोखापन नहीं है। शनि की साढ़े साती आनी जरूरी है, क्योंकि जो धूल परत जमी हुई है, चाहे वो रिश्तों के ऊपर हो, चाहे दिमाग के ऊपर हो या समाज के ऊपर आपके दृष्टिकोण को लेकर हो, वो धूल साफ होनी जरूरी है। वो रिश्तों का जो बनावटीपन है वो साफ और क्लियर होना जरूरी है। इसलिए न तो आपने दुखी होना है और न डर करके ज़िंदगी निकालनी है। सिर्फ और सिर्फ आपने सावधान हो जाना है, रिश्तों को या कोई भी चीज़ को देखना है, परखना है, समझना है, उसके बाद में अपना रिएक्शन करना है। इतना ध्यान रखेंगे तो आपको शनि की साढ़े साती को ज़्यादा दोषपूर्ण, ज़्यादा खराब, ज़्यादा नेगेटिव रिजल्ट नहीं देखने पड़ेंगे। लेकिन शनि की साढ़े साती में बहुत अच्छी अच्छी बातें भी होती है। फॉर एग्जाम्पल, आपकी राशि के अंदर आपका राशि अधिपति और धन का अधिपति दोनों शनि है। जो ही शनि की साढ़े साती में सेकंड फेज स्टार्ट होगा, अर्थात 20 जनवरी 2020 से वहाँ वहाँ से जो आपको शनि की साढ़े साती का इंपैक्ट महसूस होगा वो पॉजिटिव इंपैक्ट होगा, क्योंकि शनि अपनी खुद की राशि का मालिक है। आपकी राशि का अधिपति, आपके जीवन का अधिपति शनि है, तो अपने पाँव पे कौन कुल्हाड़ी मारेगा। और धन का अधिपति जहाँ उसकी मूल त्रिकोण राशि है, वहाँ जाकर के वो सबसे ज़्यादा बलवान स्थिति करेगा। आपको धन, संपत्ति, स्ट्रेंथ और साथ साथ में एसेट के साथ में हो सकता है आपको पारिवारिक विवाद का जो स्थिति चल रही हो उसमें भी आप विजयी हो जाएं और आपको पैतृक संपत्ति भी प्राप्त हो जाए, वसीयत भी आपको मिल जाए। ऐसी स्थिति है और ऐसा होने वाला है। तो हमेशा की तरह हम सबसे पहले लेते हैं गेन पे बात करते हैं और वेल्थ पे बात करते हैं, क्योंकि दोनों ही एक दूसरे के पूरक हैं। जब आदमी कमाएगा तो ही वो संपत्ति अर्जित करेगा और जिसके पास में कमाई के बिना संपत्ति आ जाएगी वो संपत्ति को बेच बेच करके खा जाएगा। तो जहाँ तक संपत्ति की बात है, जहाँ तक गेन की बात है, सॉरी, जहाँ तक गेन की बात है, तो गेन के अंदर राशि से इलेवेंथ आया हुआ बृहस्पति जुपिटर सबसे अच्छा माना जाता है। राशि से सेकंड, फिफ्थ, सेवंथ, नाइन्थ और इलेवेंथ, इन पांच भावों में, इन पांच राशि पर हमेशा बृहस्पति शुभ प्रभाव देता रहता है। ठीक, 12 में से 5 का मतलब भी 40% आबादी होता है। ठीक, 12 में से 5 राशियों को 3 राशि शनि की साढ़े साती और 2 राशियों को ढैया होता है, इसलिए 40% आबादी पर शनि भी अपना प्रभाव रखता है।
तो यहाँ पे 40 परसेंट आबादी में शनि के साढ़े साती में आप भी हैं, लेकिन अच्छा प्रभाव जो पाएंगे बृहस्पति का वो भी आप ही हैं, इसलिए गेन आपका निरंतर अच्छा होगा। चाहे शनि की साढ़े साती है, शनि की साढ़े साती मेंटल हैरेस करेगी, परेशान करेगी, लेकिन इनकम के रूप में आपको इंप्रूवमेंट मिलता रहेगा, एप्रिसिएशन आपको मिलता रहेगा, नेम फेम आपको मिलता रहेगा। जो भी आप एफर्ट करेंगे, जो भी आप काम करेंगे, उसमें गेन होता रहेगा, सफलता आपको मिलती रहेगी। इसलिए गेन में कहीं कोई आपको कमी या कहीं कोई डाउनफॉल की स्थिति नहीं है, इसलिए गेन से या पैसे से कहीं कोई टेंशन आने वाली नहीं है। जो भी आपने खर्चे हैं, जो भी आपका स्टेटस है, वो कंटिन्यू मेंटेन होगा। जो लोग भी ऐसे लोग हैं जो ठेकेदारी का काम करते हैं, जो कंस्ट्रक्शन लाइन से रिलेटेड है, लैंड और बिल्डिंग का काम करते हैं, प्रॉपर्टी डीलिंग का काम करते हैं, उन लोगों को, या जो इंजीनियर है, सिविल इंजीनियरिंग है, land and building, building material, construction, hotel, restaurant, खाने पीने की चीज़ें, eatable goods, mining and herbal product, electrical goods, home appliances, इन सब वस्तुओं से संबंधित जो व्यापारी हैं वो बहुत ज़्यादा गेन पाएंगे। अर्थात अनएक्सपेक्टेड गेन की सिचुएशन इन सेक्टर्स में ज़रूर होगी। और जो लोग आपकी राशि राशि के अर्थात MAKAR Rashi के व्यक्ति हैं, वो लोग भी गेन में जाएंगे जो सर्विस प्रोवाइडिंग सेक्टर में है, जो लॉजिस्टिक का काम करते हैं, जो स्क्रैप का काम करते हैं, या जो जॉब वर्क करते हैं, या जो ट्रांसपोर्ट का काम करते हैं, या वो व्यक्ति जो एजेंसी बिजनेस में काम करते हैं, उन व्यक्तियों को भी इस समय गेन की स्थिति बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रहेगी। तो गेन के मामले में आपको कहीं कोई टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है, गेन आपको निरंतर होता रहेगा। और 5 नवंबर 2019 तक जब तक बृहस्पति यहाँ है वहाँ तक गेन निरंतर होता रहेगा। उसके बाद में जो ही 5 नवंबर 2019 को बृहस्पति अगली राशि में चले जाएंगे, राशि से ट्वेल्थ हाउस में चले जाएंगे, तो बृहस्पति और शनि दोनों ही साथ में रहेंगे। तो वहाँ से 5 नवंबर से 24 जनवरी 2020 तक आपने सबसे ज़्यादा सावधान रहना है, सबसे ज़्यादा अपने ऊपर कंट्रोल करना है, क्योंकि वहाँ पे बृहस्पति और शनि दोनों एक साथ में मिल करके आपको हर तरफ से परेशान करेंगे, चाहे वो इनकम हो, चाहे वो संतान हो, चाहे वो घर की परिस्थितियाँ हो और चाहे वो मेंटल स्ट्रेंथ हो, इन सब से आप परेशानी पाएंगे। लेकिन यह टेम्परेरी होगी, क्योंकि 24 जनवरी 2020 को शनि जो ही आगे बढ़ जाएगा आपको राहत भी मिल जाएगी। तो फाइनेंशियल गेन की जो स्थिति है, संपत्ति की जो स्थिति है, स्ट्रेंथ की जो स्थिति है, शनि की साढ़े साती चल रही है, इसलिए आप ज़्यादा अच्छी आशा नहीं कर सकते। लेकिन फिर भी संपत्ति के मामले में शनि की तीसरी दृष्टि आपकी सेकंड हाउस पर है, इसलिए जो कुछ भी आपके पास में है वो कहीं जाने वाला नहीं है, उसमें जो भी समस्याएं चल रही है वो भी सुलझेंगी। आप शनि को सही स्थिति में आने दीजिए, आपकी संपत्ति में भी वृद्धि होगी। आपके खानदान वालों के साथ में जो संबंध है वो धीरे धीरे कटु होते चले जाएंगे, क्योंकि सेकंड हाउस आपके कुटुंब का भी है, ससुराल का भी है। तो यही समय है जब सारे रिश्ते नाते आपके सामने क्रिस्टल क्लियर रूप में सामने आएंगे कि कौन सही है, कौन गलत है, कौन अपना है, कौन पराया है। यही वो समय है जहां आपने इन सब सच्चाइयों को परखना है और उसके बाद में अपने रास्तों को, अपने रिश्तों को वापस रीडिफाइन करना है।
ये आप लोगों को ध्यान रखिएगा कि शनि की साढ़े साती बहुत बड़ी सीख आपको देकर के जाएगी। अब बात करते हैं परिवार के सुख की बात। तो फोर्थ हाउस का लॉर्ड मंगल है जो राशि से एट्थ हाउस में, सूर्य, मंगल, बुध और शुक्र ये सब के सब एक साथ में राशि से एट्थ हाउस में बैठे हुए हैं। आठवां घर का मतलब यही होता है कि जो डैमेज हाउस है, जहाँ से नकारात्मक चीज़ें देखी जाती है, जहाँ से अकस्मात घटनाएं घटने का अंदेशा होता है, वो एट्थ हाउस है। वहाँ पर आपकी राशि से, आपकी राशि के इलेवंथ हाउस और फोर्थ हाउस का लॉर्ड मंगल है, वो एट्थ हाउस में है। सूर्य जो कि एट्थ हाउस के स्वामी हैं, ठीक, और आपकी राशि के शत्रु हैं, वो एट्थ हाउस में बैठे हुए हैं। बुध और शुक्र, बुध भाग्य के अधिपति हैं और शुक्र कैरियर लॉर्ड भी है, शुक्र फिफ्थ हाउस का लॉर्ड भी, बुद्धि और संतान, शिक्षा, इन सब का मालिक है, वो भी सिक्स्थ हाउस में है, वो भी एट्थ हाउस में बैठे हुए हैं। तो इस प्रकार जो मैक्सिमम जो स्थिति है आपकी, वो वो गेन को छोड़ दिया जाए तो बाकी सारे हिस्सों में कहीं न कहीं समस्याएं, कहीं न कहीं प्रॉब्लम्स आपको रहेंगी। इसलिए आपको ज़्यादा समझदार बन के, ज़्यादा धैर्यवान, ज़्यादा आपने एक सही बोल सकते हैं या ये बोल सकते हैं कि सेकंड थॉट पर जाने वाले पर्सन बन जाइए। इमीडिएट रिएक्शन नहीं करेंगे, सेकंड थॉट पे जाएंगे तो बहुत सी समस्याओं से आप खुद ही निजात पा सकते हैं। क्योंकि कई बार हम अचानक से जो फैसला लेते हैं, इमीडिएट जो फैसला लेते हैं, वो आपके लिए घातक होता है। और जब समय खराब होता है तो जो भी फैसले लेते हैं वो अचानक से आपको नेगेटिव दिखाई देने लगते हैं। जोश और जल्दबाजी में कोई फैसला नहीं करना है। तो फोर्थ हाउस, फोर्थ हाउस का मतलब ही यही है सुख, और तो यहाँ पर सुख का भाव स्थिति ठीक नहीं है। लेकिन 24 सितंबर के बाद में जो ही मंगल अपनी राशि चेंज करके कन्या राशि में आएगा, सुख का अधिपति, केंद्र का अधिपति त्रिकोण में आ जाने से जरूर स्थिति कुछ राहत की होगी। अब बात करते हैं शिक्षा की। शिक्षा का अधिपति शुक्र है, आपके कर्म का अधिपति शुक्र है, अर्थात टेंथ हाउस और फिफ्थ हाउस, एक त्रिकोण और एक केंद्र, दोनों का स्वामी शुक्र है। जो शुक्र इस समय शत्रु राशि में है, एट्थ हाउस में है, इसलिए आप बहुत ज़्यादा अपने आप को कंफर्टेबल नहीं मान रहे हैं, आप संतुष्ट नहीं हैं, आपकी जो भी एजुकेशन चल रही है उससे संतुष्ट नहीं है। आपकी संतान यदि कोई उनको विद्यार्थी है, एजुकेशन ले रही है, आप उनसे भी संतुष्ट नहीं हैं, क्योंकि इस समय फिफ्थ हाउस संतान का भी है, शिक्षा का भी है, आपकी अपनी बुद्धि का भी है, एप्लीकेशन का भी है, डे टू डे की इनकम का भी है। इनकम को छोड़ दिया जाए तो बाकी सारी चीज़ों से आप असंतुष्ट हैं। 9 सितंबर 2019 को जो ही शुक्र बदल जाएगा, अपनी नीच राशि में चला जाएगा, लेकिन वो त्रिकोण में चला जाएगा, भाग्य भाव में चला जाएगा। तो एक त्रिकोण का अधिपति दूसरे त्रिकोण में जाने से वो नेगेटिविटी पर नियंत्रण करेगा, वो कंट्रोल आ जाएगा। अतः टेंथ हाउस जो कर्म करेंगे उसमें भी आपको सुख हासिल होगा और जो शिक्षा है उसमें भी इंप्रूवमेंट आएगा।
तो जो लोग भी मास मीडिया से रिलेटेड हैं, जो लोग भी कम्युनिकेशन सेक्टर से रिलेटेड हैं, जो भी टीवी से, मीडिया से या एडिटिंग से कोई न कोई कैमरामैन है, ये सब जो मीडिया के हिस्से हैं, उनमें यदि आप काम करते हैं तो आपको इस समय ठीक 9 सितंबर के बाद में राहत मिलेगी। वहाँ तक अपने आप को नियंत्रित रखें, वहाँ तक अपने आप को कोई भी मामलों में उलझाए रखें, इंटरेस्टेड बनाए रखें, क्योंकि ये स्थिति जो ही ठीक होगी वापस आपका काम लाइन पर आ जाएगा, वापस आपकी बुद्धि एक प्रकार से कंसंट्रेटिव स्ट्रेंथ में आ जाएगी, आपका कंसंट्रेशन एकाग्रता बढ़ जाएगी और आपका इंटरेस्ट डेवलप हो जाएगा। इसलिए ये टेम्परेरी फेज को आपने बहुत अच्छे से हैंडल करना है। आइए अब बात करते हैं रोग की, कर्ज की, आपके दुश्मनों की। सिक्स हाउस का अधिपति बुध है जो इस समय एट्थ हाउस में है, लेकिन 10 सितंबर 2019 को बुध उच्च राशि में आ जाएंगे, बुध भाग्य स्थान में आ जाएंगे, तो भाग्य का भी फल करेंगे तो सिक्स हाउस को भी कंट्रोल करेंगे, क्योंकि सिक्स हाउस का मालिक भी बुध ही है। लेकिन स्थिति एक और अच्छी है कि राशि से सिक्स्थ आया हुआ राहु बहुत अच्छा फल करता है। थर्ड हाउस में, सिक्स्थ हाउस में, इलेवेंथ हाउस में जो भी ग्रह गर्म हैं, जो भी ग्रह पापी हैं, जो भी ग्रह क्रूर हैं, और इसमें विशेषकर शनि, मंगल, सूर्य, राहु, केतु, ये सब थर्ड हाउस में, सिक्स हाउस में, इलेवेंथ हाउस में बहुत ज़्यादा शुभ माने जाते हैं, बहुत ज़्यादा योग्य माने जाते हैं, फल कारक माने जाते हैं। तो राशि से सिक्स राहु आपकी स्किल को सुधार देगा, आपकी आइडियाज़, आपकी प्लानिंग, इन सब चीज़ को सक्सेस लेवल पे लाएगा। और शनि की साढ़े सात की जो स्थिति है उसमें भी राहु आपको राहत देगा, आपको कंट्रोल करेगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो परेशान करता है शनि की साढ़े साती में वो करती है मेंटल स्ट्रेंथ। विनाश काले विपरीत बुद्धि इसीलिए बोला जाता है। जब शनि जैसा ग्रह आपको परेशान करेगा तो बुद्धि का विकास रुक जाएगा, सही आइडियाज़ नहीं आएंगे। लेकिन राहु यहाँ बैठकर, जब तक ये राहु यहाँ है, 19 सितंबर 2020 तक राहु यहीं रहेगा, वहाँ तक आपको सपोर्ट करेगा। तो जो स्थिति रोग की स्थिति है, तो रोग में ठीक सिर्फ 10 सितंबर तक आपको थ्रोट प्रॉब्लम, स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम, पिगमेंटेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम, छाती में संक्रमण, श्वास से संबंधित तकलीफ, इन सब चीज़ों का मालिक बुध है, वो ज़रूर आपको परेशान कर सकता है, समस्याग्रस्त कर सकता है। उससे आपने सावधान रहना है। जो लोग ऑलरेडी अस्थमेटिक हैं उन लोगों को ज़रूर इस समय बहुत ज़्यादा केयरफुल रखना चाहिए, केयरफुल रहना चाहिए। और जो भी आपको पंप दिया है, जो भी आपको इनहेलर दिया हुआ है, वो ज़रूर साथ में लग, साथ में रख करके चलें, कभी भी ज़रूरत पड़ सकती है। हमेशा जो भी व्यक्ति हैं जो उनको एक प्रकार से असिस्टेंट वाली स्टाइल में दी गई है, मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपको आपकी आंखें बहुत कमज़ोर है तो आपने चश्मा साथ में लेकर के चलना चाहिए। ठीक, यदि किसी को स्टिक दी हुई है कि उसके बिना उसको नहीं चलना, उसके जोड़ों में तकलीफ है, तो उसको वो स्टिक साथ में रखनी पड़ेगी। साथ साथ किसी को बेल्ट दिया हुआ है, उसकी कमर में बहुत प्रॉब्लम है या कोई इंजरी हुई हुई है, तो उसको वो बेल्ट पहन करके ही चलना पड़ेगा। ठीक उसी प्रकार जो सांस की तकलीफ है उसमें भी लोगों को इनहेलर साथ में याद रख करके चलना ज़रूरी है।
आइए अब बात करते हैं दाम्पत्य सुख की। तो दाम्पत्य सुख की स्थिति आपके लिए बेटर है। शनि के साढ़े साथी होने के बावजूद भी मैं इस क्षेत्र में, इस रिश्ते में आपको सही राय दे सकता हूँ, सही बोल सकता हूँ, शुभत्व बोल सकता हूँ, क्योंकि बृहस्पति की जब तक दृष्टि है यहाँ पर, अर्थात सितंबर, अक्टूबर और 5 नवंबर तक बृहस्पति की दृष्टि यहाँ तक रहेगी, वहाँ तक आपके लिए समय बहुत शुभ है, बहुत अच्छा है। शुक्र भोग सुख का कारक है, शुक्र दाम्पत्य सुख, गृहस्थ सुख में हेल्प करता है, उसका कारक भी है, उसका पोर्टफोलियो मैनेजर भी है। ऐसी स्थिति में शुक्र नीच राशि का आने के बावजूद भी, क्योंकि वो शुक्र भाग्य भाव में आ जाएगा और बृहस्पति 11 अगस्त 2019 से ठीक मार्गी हो चुके हैं, 18 सितंबर 2019 को शनि भी मार्गी हो जाएंगे, तो गृहस्थ सुख में आप काफ़ी राहत महसूस करेंगे पहले के मुकाबले। ठीक, मान लीजिए यदा कदा कोई स्थिति खराब हो भी जाती है, तब भी वो बहुत बड़े स्कैंडल में, तब भी वो बहुत बड़े लड़ाई झगड़े में, कोई कहा सुनी के रूप में सामने परिवर्तित नहीं होगी, इतना विश्वास मैं दिला सकता हूँ। लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि आप बाहें चढ़ा करके लड़ाई झगड़ा करने के लिए हमेशा तैयार ही रहें कि मेरे तो टाइम पीरियड बहुत अच्छा है, मेरा कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता। हर किसी के लिए परिस्थितियाँ अलग अलग होती है, इसलिए वो ध्यान रखिए। और जहाँ तक वो उलझने का प्रयास मत कीजिए और अपने अपने जीवन साथी से उलझ करके कोई सुखी नहीं रह पाया, इसलिए उलझना ही नहीं। सबसे ज़्यादा बड़ा प्रिंसिपल यही रखिए कि हमने उलझना नहीं है, जो बात है उसको यस या नो में या हूँ हाँ करके उसको आप अवॉइड कर दीजिए, निकाल दीजिए, आपके लिए ज़्यादा बेटर है। क्योंकि जितना ज़्यादा आप डीप जाएंगे उतना ज़्यादा आप हैरेस होंगे, उतना ज़्यादा आप टेंशन में आएंगे। इसलिए सबसे अच्छा है कि आप उन बातों से इग्नोर करते हुए, अवॉइड करते हुए चलें तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा है। अब बात करते हैं कर्म की, आपके कैरियर की, आपकी वर्किंग स्ट्रेंथ की। तो इस समय जो स्थिति है शुक्र की, तो शुक्र की स्थिति आपका केंद्र और त्रिकोण दोनों का स्वामी शुक्र है, वो एट्थ हाउस में है, लेकिन वो 9 सितंबर को बदल जाएगा। तो एक केंद्र का अधिपति जब त्रिकोण में आ जाएगा तो उस स्थिति को बेटर बोला जाएगा। बुध और शुक्र लगभग एक दिन के अंतराल पर भी भाग्य स्थान में आ जाएंगे। बुध उच्च राशि का हो जाएगा, शुक्र नीच राशि का हो जाएगा, नीच भंग राजयोग की स्थिति यहाँ पर हो जाएगी। इसलिए कर्म क्षेत्र में कोई बहुत बड़ी समस्या आने वाली नहीं है। जो लोग भी मीडिया से संबंधित काम करने वाले हैं, संचार माध्यम से संबंधित, मनोरंजन इंडस्ट्रीज से रिलेटेड, बॉलीवुड हो, टॉलीवुड हो, हॉलीवुड हो, कोई भी वुड हो, ये समय उनके लिए अच्छा है। उनको क्रिएटिविटी बढ़ेगी, उनकी काबिलियत बढ़ेगी, उनका सर्कल बढ़ेगा और उनको एप्रिसिएशन मिलेगा। जो भी काम करेंगे आप अपने आप को फैला सकते हैं। शनि की साढ़े साती से कहीं घबराने की जरूरत नहीं है। जितना काम करेंगे और जितना प्रैक्टिकल होकर के चलेंगे और जितना लीगली चलेंगे, कानून के दायरे में रख करके काम करेंगे, तो आपका कुछ भी अहित नहीं होगा।
इतना ध्यान रखते हुए यदि अपने आप को आगे बढ़ाएंगे, फैला देंगे अपने आप को बरगद की तरह, तो कहीं कोई समस्या नहीं आएंगी। और ये समय आपको और ज़्यादा बड़ा बनाने वाला है। इसलिए अपने जितने बाहें हो उतने जद आपके जितने बड़े पंख हो उतना फैला करके आप आगे बढ़िए। जो नौकरी करते हैं उनके लिए भी मैं ये बोल सकता हूँ ये समय अच्छा है। जो भी प्रमोशन है, जो भी इंप्रूवमेंट है, शनि की साढ़े साती होने के बावजूद भी मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि इस समय आपके लिए टाइम पीरियड बेटर है। यदि कोई अच्छी नौकरी के लिए ट्राई करना चाहते हैं ये समय सही है। सितंबर माह के एंड में अर्थात 24 सितंबर के बाद में यदि ट्राई करेंगे, या आप या आप कम से कम ये मान लीजिए 10 सितंबर के बाद में ट्राई करें तो दो ग्रह तो आपके लिए पॉजिटिव हो ही जाएंगे। सेवनटीन अगस्त सेवनटीन सितंबर को सूर्य भी आगे बदल करके, सूर्य भी कन्या राशि में आकर के और ज़्यादा फेवरेबल स्थिति में आ जाएंगे और ज़्यादा बेटर स्थिति में आ जाएंगे। तो वहाँ से प्रयास आप आरंभ करें तो मैं ये बोल सकता हूँ कि सितंबर के एंड में आते आते आपका वो कार्य भी हो जाएगा। आइए अब बात करते हैं ट्रैवलिंग की, यात्राओं की। तो आपकी राशि से ट्वेल्थ हाउस में शनि विराजमान है। आपकी राशि के अधिपति होते हुए आपकी ट्वेल्थ हाउस में, इसलिए जो भी यात्राएं करेंगे वो असंतुष्टिपूर्ण होगी। और साथ में केतु विराजमान है शनि के साथ में, इसलिए यात्राएं अधूरी छूट जाने का खतरा है। अर्थात आप जो डेस्टिनेशन चुने उसके बीच में ही कोई न कोई समस्या आ जाए, चाहे ट्रेन कैंसिल हो जाए या आपका सामान कहीं छूट जाए और कोई समस्या आ सकती है। तो इसलिए जहाँ तक वो ट्रैवलिंग को अवॉइड करें। लेकिन यदि बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाना तो वेस्टर्न साइड में जाना आता है, पश्चिमी क्षेत्रों में जाना फिर भी आपके लिए शुभ है। और यदि यात्राएं ऐसी है कि आपके जीवन का हिस्सा ही है यात्राएं, ट्रैवलिंग के बिना आपका काम नहीं चलेगा, तो ऐसी स्थिति में जो भी शनि से संबंधित या बृहस्पति से रिलेटेड उपाय करके ही आगे बढ़ें, क्योंकि वो आपके जीवन का हिस्सा है। तो उसके लिए आपने सुरक्षा के कारणों को जाने जान करके ही आपने आगे बढ़ना है। ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड बृहस्पति है, तो बृहस्पति के लिए जो भी उपाय करेंगे, विष्णु के उपाय करेंगे, चाहे बृहस्पतिवार का व्रत रखना है, बृहस्पति से रिलेटेड कोई दान देना है, हर गुरुवार को पीली चीज़ों का दान दे सकते हैं। और शनि के लिए जो भी आपका राशि का अधिपति शनि के साढ़े साती से संबंधित जो भी दान उपासना पूजा कर सकते हैं वो आप नियमित कर ही रहेंगे, आपको ध्यान है। फिर भी शनि से संबंधित जो आप कर सकते हैं, हर शनिवार को काली चीज़ों का दान देना है, ठीक। रोजाना आपने शनि स्तोत्र का पाठ करना है, जहाँ तक वो काले रंग के कपड़ों को धारण करने से बचना है। अब बात करते हैं उपायों की। तो उपाय के लिए शनि के साढ़े सात एक उपाय जैसा मैंने अभी आपको बतला रहा था, फिर भी जिन लोगों को सुख में समस्या है, जिन लोगों को पारिवारिक सुख में समस्या है, रिश्तेदारों से समस्या है, व्यर्थ के दोषारोपण लग रहे हैं, जैसा कि शनि की साढ़े साती में होता आया है, तो ऐसी स्थिति में आपको मंगल से रिलेटेड उपाय करने हैं। अर्थात जहाँ तक हो सके रोजाना अपने हनुमान जी से संबंधित कोई स्तोत्र, विशेषकर से बजरंग बाण का पाठ करना आपके लिए सबसे ज़्यादा अच्छा है। शनि की साढ़े साती में शनि तैंतीसा यंत्र या शनि साढ़े साती दोष निवारण जो भी कवच हो सकता है वो धारण करके रखें।
ठीक, अच्छा रहेगा आप काल भैरव जो कवच आता है वो धारण करें और या फिर दस महाविद्या कवच धारण करके सबसे सर्वश्रेष्ठ उपाय ये हो सकता है, जहां आपके जहां आपकी बुद्धि, जहां आपका भाग्य और आपकी राशि तीनों पर स्ट्रेंथ हो, तीनों पर नियंत्रण हो, इसलिए दस महाविद्या कवच सबसे ज़्यादा सर्वश्रेष्ठ उपाय हो सकता है। जहां आप सोते हैं वहां पर एक पिरामिड आता है जिसको विश मशीन पिरामिड बोलते हैं, आपकी इच्छाओं की पूर्ति, अर्थात माइंड, बॉडी एंड सोल, इन तीनों चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए, एक प्रकार से ट्यून अप करने के लिए इस पिरामिड का प्रयोग कर सकते हैं थेरेपी के रूप में। और जो उपाय कर सकते हैं वो उपाय आप करेंगे, ठीक, अपने कर्म के लिए अर्थात अपनी राशि से टेंथ हाउस के लिए, वो है शुक्र। शुक्र जब तक नीचे राशि में है और शुक्र नीच <clears throat> शुक्र नीच राशि में रहेगा सब थर्ड अक्टूबर तक, वहाँ तक आप शुक्र से संबंधित उपाय भी करके राहत ले सकते हैं, जो भी आपके बिजनेस में, जो भी आपके कर्म क्षेत्र में प्रॉब्लम्स आ रही है उसके लिए। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना, अपने बच्चों का और अपने पूरे परिवार का ख्याल रखें। कुछ लोगों ने मुझे कंप्लेंट की है कि आप अपने बच्चों का और घर के बुजुर्गों का बोलते हैं, महिलाओं का ख्याल क्यों नहीं रखना चाहिए। तो बिल्कुल ये बात मैं मानता हूँ, ये मेरी गलती है कि आप अपने पूरे परिवार का बहुत बहुत अच्छे ढंग से ख्याल रखें। नमस्कार।